हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का study iq study iq के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे यहाँ पर इस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो दरअसल देश की सुरक्षा, देश के डिफेंस से रिलेटेड है। तो स्वीडन की एक कंपनी का नाम है Saab, S A A B, Saab या Saab नाम की इस कंपनी ने <clears throat> हाल ही में एक कॉन्ट्रैक्ट जो है इस कंपनी को दिया गया है भारतीय सेना द्वारा, जिसके तहत Anti Armour Weapon जो है वो supply किए जाएँगे इस कंपनी के द्वारा भारत को। विस्तार से समझेंगे कौन से होंगे ये Anti Armour Weapon और क्या, अ, इससे लाभ मिलेगा देश की सुरक्षा में, इन सभी बातों के बारे में विस्तार से इस आर्टिकल में चर्चा करेंगे। अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, study I Q dot com या study iq की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है। 2022 के UPSC exam को टारगेट करते हुए बेहतरीन स्मार्ट कोर्स study iq पर शुरू किया गया है। इस कोर्स में Enrol करें और अपनी प्रेपरेशन को बहुत बेहतर बनाएं। तो हाल ही में स्वीडन की एक कंपनी, स्वीडिश कंपनी Saab जो है, it has been selected by Indian Armed Forces through a competitive program for the supply of single shot anti-armor weapon AT4. तो, अ, एक कॉम्पिटिटिव प्रोग्राम यानी कि एक, अ, बिडिंग प्रोसेस द्वारा सेलेक्ट किया गया स्वीडिश कंपनी Saab को हिंदुस्तान की सशस्त्र बलों को Anti Armour Weapon जिसका नाम है AT4, वो supply उन वेपन्स की आपूर्ति जो है ये कंपनी करेगी। तो दुश्मन के जो सशस्त्र वाहन हैं, चाहे टैंक हो या इवन हेलीकॉप्टर्स तक को, अ, उन पे डायरेक्ट वार करने की क्षमता रखता है ये AT4, जिसको, अ, स्वीडिश कंपनी द्वारा Indian Armed Forces प्रोक्योर कर रही हैं। इसका इस्तेमाल भारतीय सेना और भारतीय वायु सेना दोनों द्वारा किया जाएगा। भारतीय थल सेना और वायु सेना दोनों ही जो है इसका इस्तेमाल करेंगे। ये पूरा का पूरा ऑर्डर जो है वो स्वीडन की कंपनी को दिया गया है। इसमें AT4 CS AST which can be fired from confined spaces such as from inside buildings, bunkers and other urban environments. अब मैं आगे जब तस्वीर में आपको दिखाऊँगा तो ये एक प्रकार की गन है जिसको बड़े छोटे से एरिया से, किसी बिल्डिंग से, बंकर से या क्लोज एनवायरनमेंट से फायर किया जा सकता है और इसके निशाने से दुश्मन के चाहे टैंक हो, चाहे कोई आर्म्ड, अ, व्हीकल, सशस्त्र वाहन हो, इन सभी को निशाना बनाया जा सकता है, उनको टारगेट करके हिट किया जा सकता है। तो इस तरीके का ये पूरा का पूरा वेपन सिस्टम रहेगा। इसको नाम दिया गया है AT4। AT4 तो बहुत ही आधुनिक तकनीक के साथ ये, अ, वेपन जो है वो बनाया गया है। AT4 के बारे में हम थोड़ी बात करेंगे। It is one of the most popular support weapon in the market. The AT4 is 84 millimeter unguided weapon.
Capable of destroying structures and enemy assets including tank, combat vehicle, landing craft and helicopters. दुश्मन का चाहे हेलीकॉप्टर हो, चाहे उनका टैंक हो, चाहे कोई उनका एसेट हो या किसी बिल्डिंग, इन सभी पे वार करने के लिए इस वेपन का इस्तेमाल किया जाता है। इसके ये 84 मिलीमीटर एक गोला जो है वो दाग सकता है और इसमें ये कैपेबिलिटी है, ये ताकत है कि दुश्मन के एसेट्स हो, उनकी वाहन हो, उन सभी को ये डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो एक सैनिक इसको अपने कंधे पे रख करके, जिस तरीके से आप यहाँ इस तस्वीर में देख रहे होंगे, अपने कंधे पे रख करके फायर किया जा सकता है। यानी कि अब दुश्मन के टैंक या दुश्मन के किसी भी वाहन को ध्वस्त करने के लिए हमको बहुत बड़े आर्म्ड व्हीकल की जरूरत नहीं थी, एक आधुनिक इस तरीके की वेपन जो है वो काफी होगा। at4 will be operated by a single soldier, एकमात्र सोल्जर इसका जो है इसको संचालित करेंगे। नॉर्मली क्या होता है कि एंटी टैंक व्हीकल हो, एंटी हेलीकॉप्टर व्हीकल हो, वो काफी हैवी, काफी बड़ी-बड़ी मशीनरी होती है जिसके लिए काफी सारे सोल्जर्स को आ, आ, उसको ऑपरेट करने में लगाया जाता है। वो इजीली मूवेबल नहीं होते हैं, जिस वजह से उनकी जो मोबिलिटी है वो काफी ज्यादा डिफिकल्ट होती है। लेकिन ये क्या है, ये इजीली कैरिड और एक सोल्जर के द्वारा सिंगल शॉट सिस्टम है, which has uh, proven its efficacy against structure, landing craft, helicopters, armed vehicles and personnel. तो दुश्मन के चाहे बख्तरबंद वाहन हो, चाहे हेलीकॉप्टर हो या दुश्मन सैनिक हो, उन सभी को मार गिराने की क्षमता जो है इसके अंदर है। इस प्रकार का है ये at4 वाहन। ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि भारत की वायुसेना और भारत की थल सेना इसको प्रोक्योर कर रही है स्वीडन की कंपनी से। तो ये पूरा का पूरा न्यूज आर्टिकल है। According to Saab, the Indian military is acquiring at4 weapon with the AST anti-structure tandem warhead projectile, enabling it to be fired from confined spaces. तो प्रोजेक्टाइल यानी कि इस तरीके के मूवमेंट के साथ में ये टारगेट को हिट करता है। तो प्रोजेक्टाइल मोशन आपने सुना होगा, जो इस तरीके से एक कर्व्ड डिस्टेंस को कवर करता है या कर्व्ड ट्रेजेक्टरी पे चलता है, उसको प्रोजेक्टाइल कहा जाता है। तो फायर करने के दौरान ये इस तरीके के मूवमेंट से, प्रोजेक्टाइल मोशन से जाकर के दुश्मन के एरिया को हिट करेगा, दुश्मन के एस्टेब्लिशमेंट को हिट करेगा या उनके एसेट्स को हिट करेगा। और इसको फायर करने के लिए कोई बहुत खुला स्पेस, बहुत बड़ी जगह नहीं चाहिए, छुप करके कहीं से भी कंफाइंड स्पेस से इससे वार किया जा सकता है। ये काफी ज्यादा ताकतवर है। It can penetrate more than 17.5 inches 44 centimetre of armour, यानी कि दुश्मन के एसेट में अगर 44 सेंटीमीटर मोटी चादर भी हो या वो शील्ड भी हो तो उसको भी ये भेद सकता है। और साथ ही साथ it is equipped with optical night sight, यानी कि रात के समय में या ऐसे सराउंडिंग्स में जहां पर रोशनी बहुत कम है वहां से भी इसको फायर किया जा सकता है, यानी कि काफी सटीक निशाना इससे लगाया जाएगा इवन अगर लाइट कम भी है। और साथ ही साथ अगर जिस वाहन पे, जिस एसेट पे इसको टारगेट किया जा रहा है, अगर उसकी शील्ड या उसकी आर्मर जो है वो बहुत ज्यादा मोटी भी है, 44 सेंटीमीटर तक की शील्ड और आर्मर को ये भेदने की ताकत रखता है।
तो इसको प्रोक्योर किया जा रहा है स्वीडन की एक कंपनी सैब से। तो भारत और स्वीडन के डिफेंस संबंध जो है उनको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। भारत और स्वीडन के डिफेंस संबंध जो है वो बहुत पुराने हैं, काफी लंबे समय से भारत और स्वीडन जो है वो डिफेंस टाइज के अंदर एनरोल्ड है। भारत और स्वीडन की एक long standing close relation history है जो कि common values, strong business, investment and research and development linkages पे बेस्ड है और साथ ही साथ एक सिमिलर अप्रोच दोनों देशों द्वारा फॉलो की जाती है जब बात आती है पीस और सिक्योरिटी में ग्लोबल चैलेंजेस की। सुरक्षा और विकास के अंदर जब भी कोई वैश्विक चुनौतियां आती हैं उनको किस तरीके से हैंडल करना है, कैसे उसके साथ में डील करना है, इसमें भारत और स्वीडन जो है वो सेम अप्रोच, एक कॉमन दृष्टिकोण जो है उसको फॉलो करते हैं। अगर हम मैप के माध्यम से देखें तो ये है स्वीडन। तो ज्योग्राफिकली डिस्टेंस तो बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर बात आए दोनों देशों के संबंधों की, चाहे डिफेंस टाइज हो, ट्रेड हो, तो दोनों ही देशों में काफी अच्छा संबंध जो है वो माने जाते हैं। बहुत ही बड़ा ट्रेड जो है वो दोनों देशों के बीच में होता है। Swedish exports to India, Sweden से जो चीजें भारत में आती हैं वो है pharmaceuticals, paper and pulp products, engineering products, telecom equipments, ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स जो है वो स्वीडन से भारत आते हैं। जबकि भारत से स्वीडन में जो प्रोडक्ट्स आते हैं उसमें आते हैं chemical products, food products and semi manufactured and manufactured goods. तो यानी दोनों देशों में काफी सारे प्रोडक्ट्स को लेकर के ट्रेड जो है वो किया जाता है। और डिफेंस टाइज की अगर हम बात करें तो डिफेंस टाइज कितने पुराने हैं ये इस बात से अंदाजा लगाया जाता है। आपने सुना होगा बोफोर्स गन्स के बारे में, तो हिंदुस्तान ने बोफोर्स गन्स जो है वो भी स्वीडन से खरीदी थी और इन बोफोर्स गन्स का बहुत ही बड़ा योगदान था कारगिल के युद्ध में। कारगिल युद्ध को जीतने के लिए हिंदुस्तान को आ, सबसे ज्यादा सपोर्ट जो है वो मिली थी बोफोर्स गन्स से, जिसकी मदद से काफी ज्यादा एलिवेटेड एरिया जहां पे आ, पाकिस्तान के सैनिक आकर के बैठे थे उनको वहां पर निशाना बनाकर कारगिल की जंग को जीतने में बोफोर गन्स ने बोफोर्स गन ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। तो ये बोफोर्स गन्स जो है वो स्वीडन से ही खरीदी गई थी। तो काफी लंबी हिस्ट्री है भारत और स्वीडन की डिफेंस के अंदर भी। और अभी स्वीडन की कंपनी सैब जो है वो हिंदुस्तान को ये 84 गन supply कर रही है। इससे पहले 2021 में स्वीडिश डिफेंस मिनिस्टर ने भारत को ये प्रपोजल जो है वो दिया था कि यही कंपनी सैब जो है वो ग्रिपेन फाइटर एयरक्राफ्ट बनाना चाहती थी भारत के लिए। यानी कि अब रिसेंटली नई दिल्ली यानी कि india के पावर सेंटर के द्वारा 114 फाइटर एयरक्राफ्ट्स को प्रोक्योर करने की बात जो है वो की गई थी। 114 एयरक्राफ्ट्स हिंदुस्तान को चाहिए अपने कुछ ओल्ड फ्लीट को रिप्लेस करने के लिए। आप जानते हैं जैसे ही with the changing technologies and over the period of time जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स देश के पास होते हैं उनको रिप्लेस करना जरूरी हो जाता है। तो अभी एक बड़े फ्लीट को इंडियन एयरफोर्स रिप्लेस करना चाहती है, जिसके लिए 114 फाइटर एयरक्राफ्ट्स की भारत को जरूरत होगी। तो जैसे ही ये न्यूज न्यू दिल्ली के द्वारा पब्लिक करी गई कि Hindustan is India is looking for 114 fighter aircrafts, उसी समय स्वीडन की कंपनी ने ये प्रपोजल जो है वो अपने डिफेंस मिनिस्टर द्वारा भेजा था कि हम आपके लिए ये 114 फाइटर एयरक्राफ्ट जो है वो प्रोवाइड करेंगे। ये एयरक्राफ्ट कौन से होंगे? ग्रिपेन फाइटर एयरक्राफ्ट, ये नाम इंपॉर्टेंट हो सकता है। ग्रिपेन फाइटर एयरक्राफ्ट क्या है? सैब, स्वीडन की कंपनी सैब ये एयरक्राफ्ट जो है वो मैन्युफैक्चर करती है। इससे पहले भी जब हिंदुस्तान ने राफेल खरीदना था, उस समय भी जब Hindustan India was looking forward to foreign nations की कौन सा एयरक्राफ्ट सबसे अच्छा हो सकता है, उस समय राफेल के साथ साथ ग्रिपेन भी जो है it was in the race. तब भी सैब की ये कोशिश थी कि हिंदुस्तान जो है वो राफेल की जगह ग्रिपेन फाइटर एयरक्राफ्ट को प्रोक्योर करे। और अभी रिसेंटली सैब ने इस प्रपोजल को दोबारा से भारत के सामने पेश किया है। Saab has made a strong pitch on multiple occasions in the recent past that it is completely aligned with make in India policy of government. Saab जो है वो हिंदुस्तान की मेक इन इंडिया पॉलिसी को भी सपोर्ट करता है। उनका कहना है कि वो ये 114 एयरक्राफ्ट जो है इसमें से कुछ असेंबल किए जाएंगे हिंदुस्तान में, जबकि कुछ भारत में ही बनाए जाएंगे। तो मेक इन इंडिया को भी बूस्ट करने की बात जो है वो सैब द्वारा की जाती है। And it Saab is ready to build products and solutions here in India by Indians for India and for export. यानी कि सैब इतना भी कह रहे हैं कि आप अगर हमको आ, ये ऑर्डर जो है वो देते हैं तो हम हिंदुस्तान में जैसे मेक इन इंडिया हम दुनिया भर से मैन्युफैक्चरर्स को इनवाइट करते हैं कि आप भारत में आके अपनी मैन्युफैक्चरिंग कीजिए, सैब भी उसी दिशा में कि हम भारत में आकर के डिफेंस प्रोडक्ट्स और डिफेंस सॉल्यूशंस को मैन्युफैक्चर करेंगे, वो भारत के लिए भी होंगे और उसमें भारतीय लोग जो है वो काम करेंगे और साथ ही साथ भारत में बना करके इनको एक्सपोर्ट किया जाएगा। इस अपने ऑफर में जो भारतीय वायुसेना को इन्होंने ऑफर दिया, उन्होंने कहा है कि 114 मल्टी रोल एयरक्राफ्ट्स जो इंडियन एयरफोर्स खरीदने का प्रस्ताव बना रहा है, इसमें से पहले 18 एयरक्राफ्ट जो है वो स्वीडन में बनाए जाएंगे और बाकी 96 जो है उनको भारत में बनाया जाएगा। यानी कि अब सैब जो है ये ये भी प्रस्ताव दे रही है कि हम मेक इन इंडिया के तहत भारत आएंगे और भारत में ये 96 एयरक्राफ्ट्स को मैन्युफैक्चर करेंगे। तो उसमें देखना होगा कि क्या डेवलपमेंट्स सरकार की ओर से आती हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल था और हम इस विषय पर इसलिए बात कर रहे थे क्योंकि सैब द्वारा ही एक एंटी आर्मर गन AT4 का ऑर्डर जो है वो भारतीय वायुसेना और भारतीय थल सेना द्वारा इस कंपनी को स्वीडन में दिया गया है। आई होप हमको विस्तार से ये पूरा का पूरा आर्टिकल समझ में आया होगा। दोस्तों, अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी कर रहे हैं, 2022 के यूपीएससी एग्जाम को आप टारगेट कर रहे हैं, study I Q dot com या study iq की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल। इन कोर्सेज में Enrol करें और अपनी प्रेपरेशन को बहुत बेहतर बनाएं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।